जय हिंद जवानों, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो हम सभी जानेंगे V R O gref centre nursing assistant का वर्क क्या रहने वाला है और मोमेंट कहाँ पर होता है और आपकी ड्यूटी टाइमिंग क्या रहती है। और साथ ही साथ ये भी जानेंगे जो आपका मोमेंट होता है किसी हॉस्पिटल में होता है या क्लिनिक टाइप में होता है। विकास आप सबके बहुत सारे ऐसे डाउट्स थे जो मैंने इसके प्रीवियस में टू वीडियोज़ इसीलिए अपलोड की थी आपके जॉब प्रोफाइल रिलेटेड। तो ऐसा लगा मुझे आप सबको ऐसा समझ में नहीं आया, अंडरस्टूड में नहीं हुआ है, तो इस वीडियो के ज़रिए उसके बारे में जानेंगे क्या वर्क आपका होता है और कहाँ पे आपकी ड्यूटी लग सकती है, क्या टाइमिंग होता है आपके वर्क का और क्या हॉस्पिटल में आपका वर्क होता है, ऐसा आप सबने कमेंट किया था। तो आप सभी चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन और डेट आप तक बहुत ही जल्द आसानी से पहुंच सके। ओके, स्टार्ट करते हैं हम सभी इस वीडियो को। तो आपका जो ये पहला डाउट था आप सबका मोमेंट कहाँ पर होता है, तो मैं आप सबको बताने वाला हूँ। टोटल 18 प्रोजेक्ट हैं वीआरओ के ऑल ओवर इंडिया में। आपका किसी भी 18 प्रोजेक्ट्स में मूवमेंट हो सकता है, वो कहीं भी किसी भी स्टेट में। तो ये जो ऑल 18 प्रोजेक्ट्स हैं ये सीमावर्ती एरिया में है, मीन्स जो सीमावर्ती एरियाज हैं वहीं पर हैं ये सारे प्रोजेक्ट्स। तो उनमें से कहीं भी आपका मूवमेंट होगा। मूवमेंट होने के पश्चात तो वहाँ पे जैसे आप सभी गए होंगे प्रैक्टिकल देने के लिए तो देखे ही होंगे, जो मेस है, मेस के सामने I am बना हुआ है, वही आपका मेडिकल सेंटर है जहाँ पे आप सभी का मेडिकल टेस्ट भी होगा। तो उसी के सामने में एक रूम पूरा वो तो I am बना ही हुआ है, वैसे ही एट the same way आप सबका जहाँ पे मूवमेंट होगा एक मेडिकल सेंटर बना होगा। यदि आप मोहल्ले से या गांव से भी निवास करते होंगे, यदि आपने I am नहीं देखा है वी आर ओ ग्रिफ का अभी, तो आपका जो मोहल्ले या गांव का एक क्लिनिक टाइप में होता है, वैसे ही सेम टू सेम आपके जो टोटल 18 प्रोजेक्ट्स हैं आपके वी आर ओ ग्रिफ के, तो आपके कैंप के आसपास वो एक बना होगा क्लिनिक टाइप में। तो ये होता है जवानों के लिए, या ऐसा कहीं होता है जहाँ पे फैमिली मेंबर्स रह सकते हैं, तो वो मीन्स जो आपके फैमिली मेंबर्स होंगे जवानों के, उनके लिए भी वो रहता है। तो उसमें ये होता है कि डॉक्टर भी रहते हैं जो आपसे सीनियर होंगे, जो ज़्यादा मीन्स जैसे हो जाता है, जैसे मूर्छा आ गई या कोई अचानक से कोई जवान बीमार हो गया या ज़्यादा कुछ बड़ी बात हो गई, तो उसके लिए बड़े डॉक्टर भी रहते हैं जो तुरंत प्राथमिक उपचार दे सकें। बट जो एक नर्सिंग असिस्टेंट का काम होता है ये होता है कि यदि किसी जवान को बुखार, जुकाम या कोई भी ऐसी जो होता है क्षणिक हो जाता है, मौसम परिवर्तन से हो जाता है, तो आप सबको नाम नोट करने के बाद उनको मेडिसिन प्रोवाइड कर देनी है। या फैमिली मेम्बर कोई आता है मेडिसिन के लिए तो उनको दवा प्रोवाइड कर देनी है। तो आप सभी ने देखा भी होगा वहाँ पर आते हैं जब आप मेस के लिए गए होंगे प्रैक्टिकल, या आपके जो पीईटी टाइम में तो गए होंगे ही है, उसी के सामने देखे होंगे, या वहाँ पे आप सभी राशन की दुकान है तो वहाँ भी लोग लाइन लगा रहते हैं फैमिली मेंबर, या I am में भी जाते हैं और लोग मेडिसिन के लिए, तो वैसे ही सेम टू सेम वहाँ भी होता है। कोई ऐसा नहीं है लगातार लोग आते ही जाते रहते हैं, जिसको प्रॉब्लम होती है वो आता है और दवा लेकर के जाता है। तो ऑल ओवर ज़्यादा प्रॉब्लम्स आप सबको नहीं होती, धीरे धीरे आप लोग भी सीख जाते हैं ड्यूटी करते करते। अगर टाइमिंग की बात करें तो ये नियर अबाउट आपका जैसे आठ से चार हो गया, या ऐसे ही ड्यूटी कन्वर्ट होती रहती है, एक टाइमिंग रहता है, उसके ही अनुसार आप सभी का ड्यूटी कन्वर्जन होता रहता है। अगर मोमेंट की बात करें तो मोमेंट आप सभी का नियर अबाउट थ्री इयर्स का रहता है एक एरिया में। और लीव की बात करें तो लीव आप सबकी मिलती रहती है, कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती आप सभी की छुट्टियों में। आप सभी पूरी छुट्टी, आपको खुद ही बताया जाता है कि आप अपनी छुट्टी पूरी कर लीजिए और छुट्टी ले लीजिए, ठीक है। कभी ऐसा टाइम हो शायद ज़्यादा मीन्स ऐसा सेंसिटिव टाइम चल रहा हो तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो, बट ऐसा कुछ होता नहीं है अभी तक, ऐसा कोई एक्सपीरियंस रहा नहीं है कि छुट्टी आप सबको ना मिलती हो। तो ऑल ओवर छुट्टी के लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और अपने वर्क के बारे में आप सभी जान ही गए होंगे। तो I hope इस वीडियो के ज़रिए आप सभी के जो सारे डाउट्स थे वो मैंने आउट किए होंगे। और I hope आप सभी जल्दी से ज्वाइन करें और एक्सपीरियंस का अनुभव लें और शेयर भी करें। अब भी कोई डाउट है तो आप सभी कमेंट बॉक्स के ज़रिए कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।